एक बड़ी खबर आ रही है, उत्तर भारत में पड़ रही है कड़ाके की ठंड। पूरा उत्तर भारत कड़ाके की ठंड से कांप रहा है। मौसम विभाग के अनुसार पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार के कई हिस्सों में भीषण ठंड और घने से बहुत घने कोहरे की स्थिति बनी हुई है। अगले दो तीन दिनों तक लोगों को कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ सकता है। सोमवार की रात को भी कई जगहों पर कोहरे के कारण विजिबिलिटी काफी कम थी। अंबाला, हिसार, बहराइच और गया में विजिबिलिटी घटकर पचास मीटर रह गई थी। उधर पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी का दौर जारी है। हिमाचल प्रदेश के मनाली में अटल टनल के दक्षिणी हिस्से में भारी बर्फबारी हुई है। इसके कारण मैदानी इलाकों में भी तापमान में भारी गिरावट देखी गई है। राजधानी दिल्ली की बात करें तो यहां सोमवार को लगातार पांचवां शीतलहर का दिन दर्ज किया गया और न्यूनतम तापमान पांच डिग्री सेल्सियस है। तो इस वक्त की बड़ी खबर यही कि कड़ाके की ठंड से कांप रहा है उत्तर भारत। दिल्ली में शीतलहर का येलो अलर्ट है और अगले दो दिन तक जीरो विजिबिलिटी का अनुमान है।